What's up guys welcome to Flame Tech अगर आपकी नॉर्मल सी साउंड करने वाली वीडियो को आपको कुछ ऐसा करना है तो आप बिल्कुल सही वीडियो देख रहे हो। इस वीडियो के अंदर हम बात करने वाले audio editing के बारे में। अब देखो, इस टॉपिक के ऊपर मैंने पहले भी एक वीडियो बनाई थी, उस पर आपने बहुत अच्छा रिस्पॉन्स दिया है मतलब साढ़े चार लाख व्यूज़ है उस वीडियो के ऊपर। लेकिन अब चीज़ें काफ़ी ज़्यादा बदल चुकी है। ऑडियो के बारे में मैंने और भी कई सारी चीज़ें सीखी है और वही सारी चीज़ें आज की इस वीडियो के अंदर मैं आपको बताने वाला हूँ। और एक और बात, इस वीडियो में केवल ऐसे ऑडियो एडिट करके मैं आपको नहीं बताने वाला हूँ, उसी के साथ में मैं आपको कुछ टिप्स देने वाला हूँ जो कि पिछले तीन साल में मैंने सीखी है ऑडियो के बारे में, और उसे अगर आप भी यूज़ करते हो तो आपकी ऑडियो और ज़्यादा अच्छी साउंड करेगी। तो ज़्यादा टाइम वेस्ट नहीं करेंगे। वीडियो अगर अच्छी लगती है तो वीडियो को लाइक कर देना, चैनल पर नए तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। वीडियो स्टार्ट करते हैं। अब देखो, ऑडियो एडिट करने से पहले जब आप अपने ऑडियो को रिकॉर्ड करते हो उस समय तीन बातें आपको हमेशा ध्यान रखनी है। पहला, आप जहां पर भी बैठकर अपने ऑडियो को रिकॉर्ड करते हो उस रूम को ज़्यादा से ज़्यादा भरने की कोशिश करो। जैसे कि मैंने अपने रूम के अंदर पीछे कर्टन्स लगाए हुए हैं, इधर कर्टन्स लगे हुए हैं, यहाँ पर मैंने काफ़ी सारे बॉक्स रख रखे हैं अपने रूम के अंदर, तो इससे मेरी ऑडियो के अंदर इको थोड़ी कम हो जाती है। यहाँ तक कि एक चैनल है इरफान जुनेजा, वो लिटरली अपने अलमारी के अंदर जाकर अपनी ऑडियो को रिकॉर्ड करते हैं। मतलब कि जहाँ पर बहुत सारे कपड़े पड़े रहते हैं वहाँ पर जाकर ऑडियो रिकॉर्ड करते हैं। इससे इको और ज़्यादा कम हो जाती है और आपकी ऑडियो और ज़्यादा बेटर हो जाती है। दूसरा, एक छोटे से माइक के अंदर इन्वेस्ट कर लो, छह सौ सात सौ रुपये का बोया बाई एम वन माइक आता है, तो उसे आपको ले लेना चाहिए, आपकी ऑडियो और ज़्यादा अच्छी हो जाएगी। और माइक को थोड़ा सा फेस के पास में रखोगे तो और ज़्यादा अच्छी ऑडियो आएगी। तीसरा, अगर आपके पास में माइक नहीं है और आप अपने फ़ोन से ही अपनी ऑडियो को रिकॉर्ड कर रहे हो तो फ़ोन के ऊपर इस तरीके का पॉप फिल्टर आपको लगा देना चाहिए, इससे आपकी ऑडियो और ज़्यादा बेटर हो जाएगी। और दस बीस रुपए का ये पॉप फिल्टर आता है ऑफलाइन मार्केट में, ऑनलाइन वाले तो भाई बहुत लूट रहे हैं। अब आप अपनी ऑडियो को तो रिकॉर्ड कर लोगे, अब इसके बाद में ऑडियो को एडिट कैसे करना है वो मैं आपको बता देता हूँ। लेट्स गो भाई। तो audio editing करने के लिए
सबसे पहले घबराना नहीं है।
तो भाई Audacity आपको अपने पीसी के अंदर डाउनलोड कर लेना है। अगर आपको फ़ोन से ऑडियो एडिट करनी है तो उसके बारे में भी मैं बहुत जल्दी वीडियो बना दूंगा, आप कमेंट कर सकते हो अगर आपको फ़ोन से ऑडियो एडिट Kaise Kare इसके ऊपर वीडियो चाहिए। बाकी फिलहाल बात करते हैं Audacity की। अब आपको audio editing करनी है तो सबसे पहले टाइमलाइन के ऊपर यहाँ पर आपको अपनी ऑडियो लेकर आनी है। इसके दो तरीके हैं। सबसे पहले आपने ऑडियो को पहले से रिकॉर्ड कर रखा है तो उसको आपको सिंपली फाइल के ऊपर क्लिक करके ओपन के ऊपर क्लिक करके आपको अपनी फाइल में से जहाँ पर भी ऑडियो पड़ी है आपकी उसके ऊपर क्लिक करके ओपन के ऊपर क्लिक करना है। देन यहाँ पर आपके टाइमलाइन पर ऑडियो आ जाएगी। अब दूसरा तरीका ये है कि आप इसी सॉफ्टवेयर से अपने ऑडियो को रिकॉर्ड करो एंड उसके बाद में यहीं पर एडिट करो। तो उसके लिए आपको सबसे पहले अपना माइक सेलेक्ट कर लेना है यहाँ पर क्लिक करके, और ये रिकॉर्डिंग बटन है, लेकिन एक चीज़ का ध्यान रखना है, रिकॉर्डिंग बटन दबाने के बाद में पाँच या छः सेकंड तक आपको बिल्कुल चुप रहना है ताकि सारी जितनी भी बैकग्राउंड नॉइज है वो कैप्चर हो जाए आपके माइक के अंदर। उसके बाद में आपको बोलना स्टार्ट करना है। तो मैं आपको अपनी ऑडियो एडिट करके बता दूँ। What's up guys, welcome to Flame Tech. आज की इस वीडियो के अंदर मैं आपको बताने वाला हूं कि कैसे आप अपनी ऑडियो को एडिट कर सकते हो Audacity के अंदर।
तो ऑडियो हमने रिकॉर्ड कर ली है। अब इसके बाद में सिंपली आपकी जितनी भी ऑडियो के अंदर बैकग्राउंड नॉइज़ है उसे आपको हटा देना है। तो उसके लिए सबसे पहले आप सुन लो भाई क्या क्या आपने रिकॉर्ड किया है। तो अच्छी खासी बैकग्राउंड नॉइज़ मेरी ऑडियो के अंदर है, मेरे पीसी के फ़ैन चल रहे हैं उसकी जो है आवाज़ मेरे माइक ने कैप्चर कर ली है। अब इसे मैं सिंपली सेलेक्ट कर लूँगा पूरे खाली वाले हिस्से को। उसके बाद मैं इफेक्ट के अंदर चला जाऊँगा, नॉइज़ रिडक्शन का यहाँ पर क्लिक करूँगा। उसके बाद मैं गेट नॉइज़ प्रोफाइल के ऊपर मैं क्लिक कर लूँगा। देन आपको अपने कीबोर्ड के ऊपर कंट्रोल प्लस ए क्लिक करना है, वापस से इफेक्ट के अंदर जाना है, नॉइज़ रिडक्शन के अंदर जाकर ओके के ऊपर क्लिक कर लेना है। अब सारी मेरी बैकग्राउंड नॉइज़ हट चुकी होगी, आप देख लो। तो सारी बैकग्राउंड नॉइज़ हट गई है। अगर आपकी जो है बैकग्राउंड नॉइज़ नहीं हटती तो इसी प्रोसेस को आप दूसरी बार कर लेना तो आपका जो है बैकग्राउंड नॉइज़ हट जाएगी। अब फालतू के पार्ट को सेलेक्ट करके मैं डिलीट कर लेता हूँ ताकि मुझे एडिटिंग के अंदर कोई परेशानी ना हो। तो अब एक बार बिना एडिटिंग के ऑडियो सुन लेते हैं। What's up guys, welcome to Flame Tech. आज की इस वीडियो के अंदर मैं आपको बता भाई देखो अभी भी ऑडियो अच्छी खासी साउंड कर रही है क्योंकि भाई मैंने इसके लिए बहुत प्रैक्टिस की है, ये मेरा बोलने का तरीका है, तो इसे आप भी सुधारो। उसके बाद में अगर आप एडिट करते हो तो आपका प्लस पॉइंट हो जाता है। तो यहाँ पर मैं वही करने वाला हूँ, इस ऑडियो को और ज़्यादा अच्छा करके आपको मैं बताता हूँ। अब मैं कंट्रोल ए पर क्लिक करके इफेक्ट के अंदर जाऊंगा। देन उसके बाद में सबसे पहले आपको फिल्टर कर्व के अंदर चले जाना है। और उसके बाद में मैनेज के ऊपर क्लिक करके प्रीसेट के ऊपर क्लिक करके बेस बूस्ट के ऊपर आपको जो है सेलेक्ट कर लेना है। अब ये जो बेस बूस्ट है ये जो है यहाँ पर सॉफ्टवेयर ने अपने आप से सेलेक्ट कर रखा है, इसे आपको अपने हिसाब से सेलेक्ट करना है। तो उसके लिए क्या करना है, इस वाले पॉइंट को आपको थोड़ा सा नीचे लेकर देखना है, then preview करना है।
What's up guys welcome to Flame Tech. आज
ठीक है, ये मुझे काफ़ी अच्छा लग रहा है। अब इसको मैं फुल बढ़ाकर भी देखूंगा कि भाई इस पर कैसी प्रीव्यू मेरा अच्छा लगता है।
What's up guys welcome to Flame Tech. आज की इस वीडियो के अंदर मैं
तो ये भाई अच्छा नहीं लग रहा है, मतलब कि मैं यहाँ पर कहीं पर अपना जो है बेस्ट रखूँगा। ठीक है, तो इसी तरीके से आपको भी अपने ऑडियो के हिसाब से रखना है। ओके पर क्लिक करता हूँ मैं। उसके बाद मैं वापस से इफेक्ट के अंदर जाऊंगा, फिल्टर कर्व के अंदर जाऊंगा, मैनेज के अंदर जाकर मुझे अब जो है प्रीसेट में ट्रबल बूस्ट के ऊपर क्लिक करना है। इसे भी मैं अपने आप हिसाब से सेट करूंगा कि कहाँ पर ये रहना चाहिए। प्रीव्यू करते हैं।
What's up guys welcome to Flame Tech. आज की इस वीडियो
भाई ये काफ़ी ज़्यादा अच्छा लग रहा है। मैं हमेशा एक पॉइंट हमेशा नीचे ला कर रखता हूँ। ओके पर मैं क्लिक करता हूँ, वापस इफेक्ट के अंदर जाऊंगा। देन यहाँ पर आपको कंप्रेसर का ऑप्शन मिल जाएगा, तो इसके ऊपर आपको जो है ओके पर क्लिक कर देना है। देन वापस से इफेक्ट के अंदर जाकर मैं इसे सभी को जो है पहले नॉर्मलाइज कर दूंगा। कहाँ गया, नॉर्मलाइज कर दिया एंड ओके पर मैंने क्लिक कर दिया।
What's up guys welcome to Flame Tech. आज की इस
अब भाई ये ना कहीं कहीं पर ये साउंड थोड़ा अजीब कर रहा है, तो उसके लिए इफेक्ट के अंदर जाकर यहाँ पर एक लिमिटर का ऑप्शन होता है, ये रहा, इसके ऊपर मैं क्लिक करके ओके पर क्लिक कर लूँगा।
What's up guys welcome to Flame Tech. आज की इस वीडियो के अंदर मैं आपको बताने वाला हूं कि कैसे आप अपनी ऑडियो को एडिट कर सकते हो।
तो भाई अभी मेरी ऑडियो काफ़ी हद तक अच्छी हो चुकी है और मैं इतनी ही audio editing करता हूँ। और इसके अंदर आप एक दो पॉइंट और माइनस भी कर सकते हो, जैसे इफेक्ट के अंदर जाकर आप केवल फिल्टर कर्व के अंदर बेस बूस्ट और ट्रबल बूस्ट कर लो एंड उसके बाद में कंप्रेसर ऐड करके रहने दो, या फिर उसके बाद में जो है आप और कुछ भी मत करो, कंप्रेसर भी ऐड मत करो। तो इसी तरीके से आपको एक्सपेरिमेंट करके देखना है ऑडियो के साथ में एंड उसके बाद में आपकी audio editing कंप्लीट हो जाएगी। उसके बाद में फाइल के अंदर जाओ एंड एक्सपोर्ट के ऊपर क्लिक करो एंड इसे कभी भी एम पी थ्री के अंदर एक्सपोर्ट नहीं करना है, आपको ये डब्ल्यू ए वी फॉर्मेट में जो है एक्सट्रैक्ट करना है। डब्ल्यू ए वी पर मैं क्लिक करता हूँ, फोल्डर सेलेक्ट करो, देन सेव के ऊपर क्लिक करो, ओके पर क्लिक करो, आपका काम कंप्लीट हो चुका है। अब सिंपल इसी ऑडियो के ऊपर आपको एडिटिंग वगैरह कर लेनी, जिस भी तरीके से आपको एडिटिंग करनी है। तो भाइयों बस यही थी वीडियो, उम्मीद है कि इस वीडियो से कुछ ना कुछ आपको सीखने को मिला होगा। अगर वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक कर देना, चैनल बने तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, और उसी के साथ में इस वीडियो से पहले जो मैंने एक वीडियो अपलोड की है लूडो के ऊपर, उसको भी जाकर आप देख सकते हो, उसकी लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। बाकी मिलते हैं एक और नई वीडियो के अंदर, तब तक के लिए बाय।